Welcome back everyone, my name is Yash और आज हम इस वीडियो में string methods के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। लास्ट वीडियो में हमने स्ट्रिंग्स के बारे में पढ़ा था और देखा था कि आप अपने स्ट्रिंग्स को कैसे बना सकते हैं। इस वीडियो में हम स्ट्रिंग पे मैं string methods के बारे में पढ़ने वाले हैं और आप देखने वाले हैं कि इन मेथड्स की हेल्प से आप क्या क्या ऑपरेशंस परफॉर्म कर सकते हैं स्ट्रिंग पे। और ये जो वीडियो है वो थोड़ा सा लंबा होने वाला है, तो आप वीडियो को अच्छे से देखिएगा। मैं वीडियो को शुरू करता हूँ। ये कुछ जो आपको स्क्रीन पे शो हो रहे हैं वो कुछ मेथड्स के नेम हैं जिनके बारे में हम आज पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम देखते हैं S T R dot length method के बारे में और इस इन सारे मेथड्स को हम कोड की हेल्प से समझेंगे। तो मैं अपने एक्लिप्स I D E पे स्विच कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने स्ट्रिंग डेमो नाम की पहले से एक क्लास बना रखी है। आपको क्लास बनाना तो आता ही होगा, मैंने पिछले कुछ वीडियोस में आपको ऑलरेडी ऑलरेडी बताया है। और यहाँ पे मैं एक स्ट्रिंग बनाने वाला हूँ। स्ट्रिंग में अपना नेम पास कर देता हूँ और क्या करूँगा, यहाँ पे एस डॉट लेंथ लिखूँगा और इंट इंट डी नाम के वेरिएबल में स्टोर करवा दूँगा और यहाँ पे सिस आउट लिखूँगा। सिस आउट लिख के आप कंट्रोल स्पेस से system dot out dot print L N लिख सकते हैं। ये एक शॉर्ट फॉर्म है एक्लिप्स I D E का। और यहाँ पे डी पास करूँगा। तो एस डॉट लेंथ मेथड क्या करेगा, जो भी हमारा स्ट्रिंग होने वाला है उसमें जितने भी करेक्टर्स होने वाले हैं ये नंबर ऑफ़ करेक्टर्स को एज ए इंटीजर रिटर्न करने वाला है। तो जो हमारा जो स्ट्रिंग मैंने बनाया हुआ है यश नाम का, तो इसमें चार कैरेक्टर्स हैं, तो ये चार जो है वो रिटर्न करने वाला है। नंबर है तो फोर नंबर है हमारा, वो डी नाम के वेरिएबल में स्टोर हो जाएगा और हम डी को प्रिंट करवा रहे हैं। तो यहाँ पे हमारा आउटपुट जो है वो फोर आना चाहिए। हम कोड को कंपाइल करवा के चेक करते हैं तो यहाँ पे फोर आउटपुट आ रहा है। अगर हम यहाँ पे स्पेस दे देते हैं एक बीच में तो स्पेस भी एज ए करेक्टर कंसीडर किया जाएगा और यहाँ पे फाइव हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे फाइव हो चुका है। तो डॉट लेंथ मेथड आपको समझ में आ गया होगा। अब हम कुछ और मेथड्स के बारे में देखते हैं। To lower case and to upper case methods के बारे में हम देखते हैं अपने कोड में। तो मैं क्या करूँगा, एक और स्ट्रिंग बना लेता हूँ और यहाँ पे मैं एक स्ट्रिंग पास कर देता हूँ। सपोज मैं my name is Yash और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, S dot toLowerCase लिखूँगा। ये मेथड क्या करेगा, जो भी आपका स्ट्रिंग आपने जिस स्ट्रिंग पे ये मेथड अप्लाई किया है उसमें जितने भी अल्फ़ाबेट्स होंगे उन सबको ये स्मॉल लेटर्स में, स्मॉल लेटर अल्फ़ाबेट में कन्वर्ट कर देगा और आपको एज it is string दे देगा। और ये जो मेथड है वो स्ट्रिंग टाइप का डेटा रिटर्न करता है। तो हम इसको एक स्ट्रिंग एस टी आर नाम के एस टी आर नाम की स्ट्रिंग में स्टोर करवाने वाले हैं और इसको प्रिंट करवाने वाले हैं सिंपली।
हम देखते हैं हमारा क्या आउटपुट आता है। तो यहाँ पे my name is Yash print हो रहा है। ये देखिए मैंने वाई कैपिटल बनाया हुआ था, यहाँ पे यहाँ पे स्मॉल प्रिंट हो रहा है। मैंने एम कैपिटल बनाया हुआ था, यहाँ पे स्मॉल एम प्रिंट हो रहा है। तो ये जितने भी हमारे जितने भी अल्फ़ाबेट्स होंगे सबको स्मॉल लेटर्स में कन्वर्ट कर देगा और हमें एज it is string देने वाला है ये। अगर हम इसको अपर केस से replace करते हैं तो ये क्या करेगा, ये बेसिकली जितने भी हमारे अल्फ़ाबेट्स होने वाले हैं उन सबको कैपिटल लेटर्स में कन्वर्ट कर देगा और हमें एज it is string को रिटर्न करके देगा। तो हम एक बार कोड को कंपाइल एंड रन करवा के चेक करते हैं। ये देखिए my name is यश, सारे कैपिटल लेटर्स हैं इसमें और ये प्रिंट हो रहा है। अब हम कुछ और मेथड्स के बारे में जानते हैं। S T R dot trim, ये मेथड क्या करता है, ये बेसिकली आपके स्ट्रिंग में जितने भी लीडिंग और ट्रेलिंग स्पेसेस होंगे उन सबको रिमूव करके ये स्ट्रिंग रिटर्न करने वाला है। सपोज़ मैंने यहाँ पे एक ये स्पेस दे दिया अपने, जो इसको मैं एक बार डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पे मैंने ये स्पेस दे दिया इतना सारा, और इसको एक बार प्रिंट करवाते हैं स्ट्रिंग को, देखते हैं क्या प्रिंट हो रहा है। तो ये देख सकते हैं आप यहाँ पे शिफ्ट हो चुका है ये, तो ये स्पेस भी यहाँ पे प्रिंट हो रहा है। अगर हम कुछ और स्पेस दे देंगे यहाँ पे तो आप देख सकते हैं ये यहाँ पे स्पेस भी प्रिंट कर रहा है। तो इन लीडिंग और ट्रेलिंग स्पेसेस को रिमूव करने के लिए हम S T R dot trim method का यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे S T R dot trim, S dot trim लिखूँगा और इसको एक स्ट्रिंग में स्टोर करवा लूँगा। ये भी एक स्ट्रिंग टाइप का डेटा रिटर्न करता है और यहाँ पे मैं एस टी आर कर दूँगा। तो ये क्या करेगा, एस टी आर नाम की स्ट्रिंग में सारे स्पेसेस को रिमूव करके एक स्ट्रिंग रिटर्न करेगा और एस टी आर नाम के स्ट्रिंग में ये स्टोर करवा देगा। तो हम देखते हैं हमारा क्या आउटपुट आता है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे स्पेसेस जो है वो रिमूव हो चुके हैं और ये आ, बिना स्पेसेस का जो स्ट्रिंग है, जो लीडिंग और ट्रेलिंग स्पेसेस होते हैं उसको रिमूव कर चुका है ये मेथड और ये प्रिंट कर दिया है। अब कुछ और मेथड्स के बारे में देखते हैं। S T R dot char at, ये मेथड क्या करता है, सपोज़ मैं एक बार इसको फिर से वापस से वैसे ही कर देता हूँ नॉर्मल, और यहाँ पे कैरेट मेथड का यूज़ करने वाला हूँ मैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो भी इंडेक्स पास करने वाले हैं पैरेंथेसिस में, उस इंडेक्स पे जो भी हमारे स्ट्रिंग में जो कैरेक्टर होने वाला है उस कैरेक्टर को ये रिटर्न करेगा। तो एस जो कैरेट मेथड है, एस डॉट कैरेट मेथड है, ये क्या करेगा, जो भी हम पैरेंथेसिस में इस मेथड में नंबर पास करने वाले हैं, जो भी इंडेक्स पास करने वाले हैं इस स्ट्रिंग में, उस इंडेक्स पे जो भी कैरेक्टर होने वाला है उस कैरेक्टर को ये प्रिंट करने वाला है। सपोज़, और जो हमारे स्ट्रिंग में जो इंडेक्सिंग होती है वो ज़ीरो से स्टार्ट होती है, तो अगर हम इसमें ज़ीरो पास करेंगे और इसको हम एक बार प्रिंट करवा लेते हैं यहाँ पे और देखते हैं हमारा क्या आउटपुट आ रहा है। तो ये देख सकते हैं आप एम प्रिंट हो रहा है क्योंकि ज़ीरोथ इंडेक्स पे एम है, वन इंडेक्स पे वाई है, फिर थर्ड जो हमारी इंडेक्स है, सॉरी जो सेकंड इंडेक्स है उस पर ये स्पेस है, फिर इसके बाद zero one two three index पे एन है। ऐसे कर करके सारी इंडेक्सिंग हुई है स्ट्रिंग की, और जो स्पेसेस भी हैं वो भी एट पर्टिकुलर इंडेक्स पोजीशन पे हैं। तो अगर मैं इस ज़ीरो को वन से replace कर दूं तो यहाँ पे वाई प्रिंट होने वाला है। देखिए वाई। अगर मैं zero one two three four five, suppose मैं यहाँ पे फाइव फाइव पास करता हूँ तो फाइव पे क्या है, यहाँ पे एम है। देखिए काउंट करिए, ज़ीरो वन, उसके बाद टू वाइट स्पेस पे, फिर three N four A and five M. तो मैं यहाँ पे फाइव पास करूँगा और देखते हैं क्या आंसर आता है। तो यहाँ पे आउटपुट में एम शो कर रहा है। तो आप समझ चुके होंगे एस डॉट charAt मेथड एक कैरेक्टर टाइप का डेटा रिटर्न करता है और इसमें आप जो भी इंडेक्स पास करेंगे उस इंडेक्स पे जो भी आपके स्ट्रिंग में कैरेक्टर होने वाला है उसको ये रिटर्न कर देगा। अब हम देखते हैं replace और equals मेथड के बारे में। तो replace मेथड क्या करता है, बेसिकली एक मैं यहाँ पे कर देता हूँ, इसको एक सिंपल स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर देता हूँ मैं। तो मैं लिखूँगा यहाँ पे नेम और एस डॉट replace लिखूँगा मैं यहाँ पे, और जो जो replace मेथड है वो भी एक as a string data, sorry string type का डेटा जो है वो रिटर्न करेगा, और हम इसको एक स्ट्रिंग में स्टोर करवा लेंगे। आप चाहें तो डायरेक्टली पास कर सकते हैं इसमें, लेकिन मैं आपके समझने के लिए, आपको अच्छे से समझ आए इसलिए मैं इसको एक स्ट्रिंग नाम के वेरिएबल में बार बार स्टोर करवा रहा हूँ। मैं डायरेक्टली यहाँ पे ये पास भी कर सकता हूँ, सेम ही आउटपुट आने वाला है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जो आप पहला कैरेक्टर देने वाले हैं S T R dot replace वाले मेथड में, वो क्या होगा, जैसे आप सपोज़ एन को एफ से कन्वर्ट कर, एफ में कन्वर्ट करना चाहते हैं आप एन को, तो यहाँ पे आप एन पास कीजिए, फिर कॉमा लगाइए, फिर सिंगल कोट में आप वो कैरेक्टर रख दीजिए जिससे आप फर्स्ट वाले कैरेक्टर को replace करना चाहते हैं अपने स्ट्रिंग में। तो मैंने यहाँ पे पहले एक कैरेक्टर पास किया जो है एन और दूसरा कैरेक्टर पास किया जो है एफ। तो ये क्या करेगा, जो भी जहाँ पे भी हमारा एन आ रहा होगा, जितनी जगह पे हमारा स्ट्रिंग में एन आ रहा होगा, उन सब जगहों को ये एफ से replace कर देगा और एक स्ट्रिंग रिटर्न करेगा हमें। और हम यहाँ पे प्रिंट करवा लेते हैं।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फेम प्रिंट हो रहा है। अगर मैं यहाँ पे एक और सपोज़ एन ऐड कर देता हूँ तो यहाँ पे भी एफ़ हो जाएगा। सॉरी, यहाँ पे मैंने कैपिटल लेटर, कैपिटल लिखा हुआ है, यहाँ पे मैं कैपिटल ही लिखना पड़ेगा इसको। तो ये देख सकते हैं इसने दोनों जगह जो एन लिखा हुआ था हमारे स्ट्रिंग में उसको एफ से replace कर दिया। तो इस तरह से आप replace मेथड का यूज़ कर सकते हैं अपने स्ट्रिंग में ऑपरेशन परफॉर्म करवाने के लिए। अब हम देखते हैं equals मेथड कैसे यूज़ कर सकते हैं हम। सपोज़ हम दो स्ट्रिंग बना लेते हैं, स्ट्रिंग एस वन, इसको मैं पहले एक बार डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने एक एस वन नाम की स्ट्रिंग बनाई और एक एस टू नाम की स्ट्रिंग बनाई। इस पर मैंने लिख दिया, तो एस वन नाम की स्ट्रिंग मैंने नेम बनाई है और एस टू नाम की स्ट्रिंग यश बनाई है। अगर हम इन दोनों स्ट्रिंग को कंपेयर करवाना चाहते हैं और चाहते हैं और चेक करना चाहते हैं कि ये दोनों स्ट्रिंग जो है जो वो इक्वल है कि नहीं, उनके कंटेंट जो है वो इक्वल है कि नहीं, तो आप equals मेथड का यूज़ करने वाले हैं। equals मेथड क्या करेगा, आपके दोनों स्ट्रिंग को जो है वो कंपेयर करेगा और यहाँ पे बताने वाला है आपको कि आपके जो स्ट्रिंग है वो इक्वल है या नहीं। तो एक बार हम चेक कर लेते हैं। आप फर्स्ट स्ट्रिंग दीजिए एस वन डॉट equals और यहाँ पे आर्ग्यूमेंट में आप अपना सेकंड स्ट्रिंग पास करिए और सिंपली मैं इसको यहाँ पे लिख देता हूँ प्रिंट करवाने के लिए system dot out dot print L N के अंदर, और इसको कोड को कंपाइल एंड रन करवाएंगे हम। तो ये जो है वो फॉल्स रिटर्न कर रहा है। तो ये जो मेथड है वो बूलियन वैल्यू रिटर्न करता है, आइदर ट्रू आइदर और और फॉल्स। तो ये क्या करेगा, दोनों स्ट्रिंग के कंटेंट को कंपेयर करेगा। अगर ये दोनों कंटेंट सेम होंगे तो ये ट्रू रिटर्न करेगा, वरना फॉल्स रिटर्न करने वाला है। तो सपोज़ मैंने यहाँ पे ये जो एक स्ट्रिंग थी वो हमारी नेम थी, दूसरी स्ट्रिंग थी जो वो यश थी, ये दोनों ही स्ट्रिंग इक्वल नहीं थे, इनके कंटेंट इक्वल नहीं था, इसलिए ये फॉल्स प्रिंट कर दिया। अगर मैं इसको पी यश से कन्वर्ट कर देता हूँ और फिर से कोड को कंपाइल रन करवाता हूँ तो यहाँ पे ट्रू प्रिंट होने वाला है। एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि अगर आप इसको स्मॉल वाई में कन्वर्ट कर देते हैं और कोड को कंपाइल एंड रन करवाते हैं तो यहाँ पे फॉल्स प्रिंट होगा, क्योंकि ये क्या करेगा, ये कैपिटल और स्मॉल लेटर को सेम कंसिडर नहीं करेगा ये मेथड। तो आपको याद रखना है कि जो स्ट्रिंग हो वो जितने भी उसमें कैपिटल लेटर्स होंगे उतने ही आपके दूसरे वाले स्ट्रिंग में कैपिटल लेटर्स होने चाहिए। ये स्मॉल और कैपिटल लेटर्स को अलग-अलग कंसीडर करेगा। अब हम कुछ और मेथड्स के बारे में जानने वाले हैं। इसको मैं डिलीट कर देता हूँ और देखते हैं substring, substring start, startsWith and endsWith. ये कुछ चार मेथड्स के बारे में हम देखते हैं जल्दी से और वीडियो को ख़त्म करते हैं।
तो फिर से मैं एक स्ट्रिंग बना लेता हूँ और यहाँ पे मैं पास कर देता हूँ फिर से अपना नेम, और क्या करूँगा मैं एस डॉट substring लिखूँगा और यहाँ पे कोई भी इंडेक्स पास कर दूँगा। System dot out dot print L N की हेल्प से हम इसका आउटपुट प्रिंट करवा लेंगे जो भी रिटर्न करने वाला है। कोड को कंपाइल एंड रन करवाऊँगा तो ये देखिए ए एस एच प्रिंट हो रहा है। ऐसा क्यों हुआ है? ये क्या करेगा, जो भी आप जिस भी स्ट्रिंग में आप ये मेथड को अप्लाई करेंगे और जो यहाँ पे पैरेंथेसिस में आप इंडेक्स पास करने वाले हैं उस इंडेक्स से लेके लास्ट वाले इंडेक्स तक जितने जो भी substring होगी, मतलब जो भी उसके अंदर की स्ट्रिंग होगी वो ये प्रिंट करने वाला है। तो ये मेथड क्या करेगा, जो भी इंडेक्स आप पास करेंगे उस इंडेक्स से लेके लास्ट इंडेक्स तक जो भी आपकी स्ट्रिंग होने वाली है वो इसको प्रिंट करवा, वो इसको रिटर्न करने वाला है ये मेथड। अगर आप यहाँ पे वन को टू से replace कर दें तो हमारा एस एच प्रिंट होने वाला है, देखिए। और एक और मेथड होता है जिसमें आप बिगिनिंग और एंडिंग इंडेक्स दोनों ही पास करते हैं। सपोज़ मैंने यहाँ पे ज़ीरो पास कर दिया और कॉमा लगा के मैंने एंड इंडेक्स पास की जो कि होगी zero zero one two three, तो मैं यहाँ पे थ्री पास कर देता हूँ और कोड को कंपाइल एंड रन करवाता हूँ तो ये वाई ए एस प्रिंट हो रहा है। एच क्यों नहीं प्रिंट हुआ? क्योंकि ये मेथड क्या करता है, जो आप स्टार्टिंग इंडेक्स पास करेंगे इसमें वो वहाँ से ये शुरू करेगा और जो एंडिंग इंडेक्स पास करेंगे उसके पहले तक, उसके जस्ट पहले इंडेक्स तक ये वैल्यू जो स्ट्रिंग को प्रिंट करेगा या स्ट्रिंग को रिटर्न करेगा, सॉरी रिटर्न करेगा ये। तो वाई ए एस जो फोर है, जो थ्री है, थर्ड इंडेक्स पे हमारा एच आएगा, लेकिन ये थर्ड तक नहीं प्रिंट करेगा, सॉरी ये थर्ड तक नहीं रिटर्न करेगा, ये एक इंडेक्स पहले तक ही रिटर्न करने वाला है स्ट्रिंग को। तो जो बिगिनिंग इंडेक्स रहेगी वहाँ से ये स्टार्ट करेगा और जो एंडिंग इंडेक्स रहेगी उसके एक पहले तक ये इंडेक्स स्ट्रिंग को रिटर्न करने वाला है, इसलिए हमें वाई ए एस मिला है। अगर आप यहाँ पे टू कर देंगे तो यहाँ पे आउटपुट चेक करते हैं एक बार, वाई ए प्रिंट हो रहा है क्योंकि टू पे जो है वो एस आता है और वाई ए उसके पहले तक प्रिंट होगा। I hope आपको ये मेथड समझ में आ रहे होंगे। अगर अब हम फाइनल मेथड्स देखते हैं startsWith and endsWith के बारे में। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इसको सिंपली startsWith लिख दूंगा यहाँ पे और यहाँ पे मैं ए एस पास कर दूंगा।
और हमारा अब हम आउटपुट चेक करते हैं क्या आता है, फॉल्स। तो ये क्या करता है मेथड बेसिकली, ये हमारा बूलियन वैल्यू जो है वो रिटर्न करेगा, या तो ट्रू वैल्यू रिटर्न करेगा या फॉल्स वैल्यू रिटर्न करेगा। तो startsWith method जो क्या कर, जो करता है वो हमारे स्ट्रिंग में चेक करेगा, जो भी हम यहाँ पे पैरेंथेसिस में एक स्ट्रिंग पास करेंगे वो हमारे स्ट्रिंग में कंपेयर करेगा कि वो स्ट्रिंग इस पास्ड पैरेंथेसिस जो हमने पैरेंथेसिस में पास की थी उससे स्टार्ट हो रही है या नहीं हो रही है। अगर वो नहीं होगी स्टार्ट तो ये फॉल्स प्रिंट कर देगा, और अगर स्टार्ट होगी स्ट्रिंग तो ये ट्रू रिटर्न कर देगा। सपोज़ मैंने यहाँ पे वाई ए लिख दिया तो जो हमारी, जो हमारा नेम है, सॉरी जो मेरा नेम है वो वाई ए एस एच है और ये वाई ए से स्टार्ट हो रहा है और यहाँ पे भी मैंने वाई ए पास किया है तो ये जो है वो ट्रू रिटर्न करने वाला है। ये देखिए, अगर मैं यहाँ पे कुछ और लिख देता हूँ, सपोज़ मैंने एस एच लिख दिया या एस एस एच लिख दिया सॉरी, तो यहाँ पे फॉल्स रिटर्न हो रहा है। ऐसे ही endsWith method similar तरीके से वर्क करता है। अगर हम endsWith लिखते हैं तो क्या करेगा, जो भी हमारी स्ट्रिंग होगी वो ये चेक करेगा कि जो भी यहाँ पे पैरेंथेसिस में हमने स्ट्रिंग पास की है वहाँ उस स्ट्रिंग से ये लास्ट में कंटेन करता है हमारा स्ट्रिंग या नहीं। सब अगर मैंने यहाँ पे वाई एस एच लिखा हुआ है तो ये हमारे स्ट्रिंग में जाके चेक करेगा कि ये एस एच से एंड हो रही है या नहीं हो रही है। अगर ये एस एच से एंड होने वाली है तो यहाँ पे ट्रू प्रिंट करेगा, वरना फॉल्स प्रिंट करेगा। ये देखिए यहाँ पे ट्रू प्रिंट हो रहा है। अगर हम यहाँ पे वाई ए लिख देते हैं तो ये फॉल्स रिटर्न करने वाला है क्योंकि ये वाई ए से शुरू हो रही है लेकिन एस एच से ख़त्म हो रही है और ये एंड होने वाला है, ये एंड्स एंड चेक करता है यहाँ पे, तो ये वाई ए से एंड नहीं हो रही है स्ट्रिंग। तो देखते हैं एक बार, यहाँ पे फॉल्स प्रिंट हो रहा है। आई होप, I hope आपको ये मेथड समझ में आए होंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.